जय माता रानी दोस्तों, neeta vikram चैनल में मैं नीता आप सबका स्वागत करती हूँ। सभी बहनों को हरतालिका तीज के व्रत की हार्दिक शुभकामनाएँ। आपके घर में आनंद और धन की वृद्धि हो ऐसी कामना के साथ आज का वीडियो शुरू करती हूँ। हरतालिका तीज के व्रत में सभी स्त्रियाँ सोलह श्रृंगार करती हैं और चाहती हैं कि आज के दिन करी हुई पूजा से उनके पति की दीर्घायु हो, घर में हर प्रकार का सुख सौभाग्य की वृद्धि हो। तो दोस्तों, आज के दिन आपको कुछ गलतियाँ बिल्कुल भूल के भी नहीं करनी चाहिए, वो आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि हरतालिका तीज के दिन पे क्या-क्या ना करें। हरतालिका तीज के दिन पे सुबह के समय जो स्त्रियां बहुत देर तक सोती रहती हैं, सो के ही नहीं उठती हैं, सोचती हैं आज व्रत का दिन है तो हम उठेंगे, हमें भूख लगेगी, तो ऐसा करती हैं तो उनके व्रत में कहीं ना कहीं उनका व्रत पूर्ण नहीं हो पाता क्योंकि वह नियम का पालन नहीं करती हैं। जब भी व्रत हो सुबह के समय जल्दी उठना चाहिए, स्नान इत्यादि जरूर करना चाहिए। हरतालिका तीज के व्रत में दूसरा नियम आता है दातून करने का नियम। इस दिन टूथपेस्ट, ब्रश और ये सब नहीं करा जाता है। बहुत सारे गांव में आसानी से लट जीरे का दातून मिलता है, उसको करा जाता है। यदि लट जीरे का दातून ना हो तो आम का दातून या कोई भी दातून आप इस दिन पे कर सकते हैं, परंतु मुंह में टूथपेस्ट नहीं लगाना चाहिए और केवल छः जो अंजलि है उससे ही कुल्ला करना चाहिए। मुंह में बहुत सारा बार-बार पानी नहीं भरना चाहिए क्योंकि हरतालिका तीज के व्रत में पानी नहीं पिया जाता है। आपने संकल्प लेके ये व्रत करना चाहिए, तो ये बात का आप ध्यान रखें। सुबह के समय जल्दी उठें, स्नान करें, पूजा पाठ करें, हो सके तो शिव जी के मंदिर सुबह जाइए। देखिए, मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको पूजा का शुभ मुहूर्त, शुभ समय बताया है। उस समय पे यानी सुबह पाँच बजे के साढ़े पाँच बजे से लेके साढ़े आठ बजे के बीच में शिव मंदिर जाएं या अपने घर के पूजा मंदिर में भोलेनाथ के सामने संकल्प लें कि आज मैंने हरतालिका तीज का व्रत रह रही हूँ, हे भगवान मेरे व्रत को सफल करें। दिन भर भोलेनाथ के नाम का स्मरण करें। देखिए, जब हम पूजा पाठ या कोई व्रत में होते हैं तो उस समय पे हम फालतू इधर उधर की बातें करें, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो जो स्त्रियां चाहती हैं उन्हें व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त हो, निरंतर भोले देव भोलेनाथ का ध्यान करें, पूजन करें, क्योंकि स्त्रियां आज के दिन जो व्रत रखती हैं उससे उनके पूरे घर पे असर पड़ता है, पति का सुख सौभाग्य पड़ता है, पति के जीवन में वृद्धि आती है, पति की आयु में वृद्धि होती है। और दोस्तों, इस व्रत की जितनी महिमा मैं आपको बताऊं उतनी कम है। कई स्त्रियां ये बोलती हैं हमारे पति हमारी बात नहीं मानते, हमारा कहना नहीं मानते। अब ऐसे में आपको क्या करना है दोस्तों, तीज का व्रत इतना सफल, अ, आपको बना देगा कि आपके पति आपकी बात भी मानेंगे और आपके घर में सब लोग आपके द्वारा प्रसन्न हो जाएंगे। आपको करना क्या है, आप जैसे आज हरतालिका तीज का व्रत कर रही हैं, हरतालिका तीज के व्रत में एकदम निर्जला व्रत कर रही हैं, ऐसे ही जब माघ मास में शुक्ल पक्ष की तीज हो और जो बैसाख मास में शुक्ल पक्ष की तीज हो, तब बिना नमक का भोजन करके, दोस्तों साल भर में तीन तीज ये जो मैं आपको बता रही हूँ, जिनके पति पत्नियों का कहना नहीं मानते हैं, वो इन तीनों तीजों पे बिना नमक के ये तीज का व्रत करें और भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने का पूरा कोशिश करें। देखिएगा आपके पति आपके प्यार को समझेंगे और प्यार से बड़ी कोई चीज़ इस दुनिया में नहीं होती है। पति आपकी बात भी मानेंगे और भोलेनाथ की यदि कृपा रही तो आपके घर में सुख, सौभाग्य, धन इत्यादि सभी चीज़ों की वृद्धि ज़रूर होती रहेगी। दोस्तों इस बार गुरुवार के दिन पे हरतालिका तीज के व्रत पड़ रहा है। बहुत सारी बहनें ये पूछ रही हैं हम बाल क्या करें, धोएं या नहीं धोएं। तो आपको मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया है, हमेशा वार से बड़ा त्यौहार होता है और हरतालिका तीज के व्रत में सर धो के स्नान करना, सर धो के नहाना शुभ बताया गया है। तो इस दिन आप बिल्कुल मत सोचिए कि हम सर में साबुन लगाएं ना लगाएं, आप अच्छे से स्नान करिए, पर सुबह जल्दी उठिए, इस बात का ज़रूर ध्यान दें। और आप अच्छे से स्नान करिए। अपने घर के जो नित्य दैनिक कार्य हैं, हमें व्रत में कभी भी अपने दैनिक कार्यों को नहीं छोड़ना चाहिए। जैसे कई लोग बोलते हैं कि आज हमारा व्रत है, हम अपने दैनिक कार्य नहीं करेंगे, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हम अपने दैनिक कार्यों को नहीं करते हैं तो हमारा मन बार-बार कहाँ जाता है, भूख की तरफ जाता है कि अब हमें भूख लग रही है, अब हमें प्यास लग रही है। जबकि हमारे शरीर में बहुत शक्ति होती है। भोलेनाथ, माता पार्वती, आप इनके जब योग और तप के बारे में पढ़ेंगे तो आपको पता पड़ेगा कि मनुष्य के शरीर में अथाह शक्ति होती है, वो इस प्रकार के योग और हठ योग कर सकते हैं जिससे कि भोलेनाथ शीघ्र अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाएं। तो अपने दैनिक नियमों का, दैनिक दिनचर्या का पालन करें, निरंतर शिव जी का नाम लेते रहें। इस दिन पे एक और विशेष बात है, अपने पति को बहुत सारी स्त्रियां सोने से जगा देती हैं, तो कोशिश करिए जब आपका व्रत रहे उस दिन किसी की नींद में व्यवधान ना डालें, यानी किसी की नींद नहीं खराब करनी चाहिए, खासतौर पे पति को नहीं उठाना चाहिए। तो आप बच्चों को बोल दीजिए कि वो पापा को जाके उठाएं, ऐसा करके, या घर में कोई और किसी को बोलिए, अलार्म लगा दीजिए कि जिससे सामने वाले की नींद अपने आप खुल जाए। परंतु जब हम व्रत करते हैं तो हम इन सब चीज़ों से बचते हैं, हम दूसरों को नींद से नहीं उठाते। इस दिन पे बहुत सारे लोग सुई धागे का काम जो होता है नहीं करते हैं। इसके पीछे ये भावना है कि सुई धागे का जब हम काम करते हैं तो हमें बहुत फोकस करना पड़ता है और हमारी इस दिन पे जो ऊर्जा होती है शरीर की थोड़ी कम होती है, तो हम अगर ये सब काम करने बैठ जाएंगे तो हमारी शरीर की ऊर्जा ख़त्म हो जाएगी। इसलिए कोशिश करते हुए ये काम भी आपको नहीं करना चाहिए। जब हम तीजा का व्रत रखते हैं उस दिन पे एक विशेष कार्य है, जैसे कि क्रोध। कई बार हम व्रत रखते हैं, हम भूखे प्यासे होते हैं, तो इसके कारण हमारा शरीर में ग्लूकोज का लेवल भी कम हो जाता है और जब हमारे शक्कर शरीर में ग्लूकोज कम होता है तो हमें गुस्सा आता है, चिड़चिड़ाहट होती है।
तो आपको विशेष तौर पे ध्यान देना है, क्योंकि जब भी कोई व्रती स्त्री अथवा पुरुष व्रत के दिन पे गुस्सा करते हैं तो उनके व्रत का जो उत्तम फल है वो इंद्रदेव ग्रहण कर लेते हैं। आपको व्रत के दिन का उत्तम फल प्राप्त नहीं होता। तो आपको बिल्कुल भी किसी बात पे गुस्सा नहीं करना है। गुस्सा आए या मन में ऐसा कोई विचार आए, पाँच मिनट बैठ के ओम इस प्रकार से जाप करें और उसके बाद आप अपने काम पे कर, जो भी आप काम कर रहे हैं वही काम दोबारा करने लगिए। देखिएगा गुस्सा भाग जाएगा और आपके व्रत का जो उत्तम फल है वो आपको प्राप्त हो जाएगा। व्रत के दिन पे हम जो कपड़े पहनते हैं ना, वो कभी भी हमें ऐसे किसी से मांग के नहीं पहनना चाहिए। ये इस बात का आप सभी सुहागिन स्त्रियाँ हैं तो हम अपने जो सुहाग का जोड़ा कपड़ा वगैरह पहनते हैं इसका बहुत ध्यान रखना चाहिए। हम नीला, काला, ग्रे, सफ़ेद इस तरह के कपड़े नहीं पहने, बल्कि हल्के रंग के या फिर लाल, हरे, नीले, लाल, हरे, गुलाबी, पीले इस तरह के कपड़े पहनने चाहिए, जिससे कि हमारा जो पूजा का पूर्ण फल होता है वो हमें प्राप्त होता है। आप सभी को पता है जो काला रंग है ये शनि देव का रंग होता है, नीला रंग भी थोड़ा सा केतु से, गिरे रंग भी केतु, राहु ऐसे ग्रहों से जोड़ के देखा जाता है। तो पूजा में शुभता के लिए हमें हमेशा ऊर्जा वाले, अच्छे पॉजिटिव ऊर्जा वाले रंग पहनने चाहिए, जैसे कि पीला, हरा, गुलाबी, ये सब कलर आप पहनिए। लाल भी पहन सकते हैं, इसे सुहाग का रंग ही बोलते हैं, तो ये सब कलर आप पहनिए। और ध्यान रहे कोई भी जो कपड़ा आप पूजा पाठ में पहने उसे हमें झूठा, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो कपड़ा पहन के हम पहले कुछ ऐसा खा लिए हैं, जैसे प्याज लहसुन का खाना खाए हैं, फिर वही कपड़ा पहन के हम पूजा कर रहे हैं। तो अपने घर में जो भी आप कपड़ा पहने या तो वो धुला हुआ पहने या साफ़ सुथरा पहने, दोनों में से कोई भी चीज़ ठीक हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि आप बिल्कुल नई की नई साड़ी लाएं तभी आप पूजा करें। आप उन्हें धो के अच्छे से सुखा लीजिए कि उस कपड़े को कोई ऐसे गंदे हाथ से ना छुए, और फिर वो कपड़ा पहन के आप पूजा कर लीजिए। और इस दिन पे दोस्तों जो भी आप सामान प्रयोग में ला रहे हैं, जैसे कि अपना सिंदूर, आप उसका प्रयोग करिए, अपने मांग का सिंदूर आप लगाएं, अपनी बिंदी लगाएं, अपना जो दोस्तों सामान होता है सुहाग का, खुद का सामान प्रयोग में करें, क्योंकि हमें ये सुहाग की चीज़ें, अभी जैसे हम सुहाग की पूजा करने जा रहे हैं तो हमारे पास सभी चीज़ें होनी चाहिए, क्योंकि हम इनका प्रयोग पूजन में भी करेंगे। और दोस्तों जो हमें देना है या माता पे चढ़ाना है वो सामान अलग से लेके आना चाहिए। ये नहीं है कि जो हमारे पास पहले से हमें किसी ने दिया था रखा हुआ, कई बार रहता है ना, हम कहीं गए किसी के घर तो हमें साड़ी ब्लाउज़ के साथ बिंदी का पत्ता दे देते हैं, तो हम वही सोचते हैं हम पूजा में चढ़ा देंगे। ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। जब भी हम देवी को, माता रानी को सुहाग चढ़ाएँ तो वो अपने पैसे से खुद का खरीद के ला के वही सुहाग चढ़ाएँ और उसी सुहाग को बांटना चाहिए। यही दोस्तों आपके लिए बरकत लेके आता है, आपके पति की लाइफ में भी यही उन्नति लेके आता है। अब कई सारी स्त्रियां होती हैं जिनके पास भरपूर सोना चांदी का आभूषण होता है, फिर भी वो आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनती हैं। तो ऐसे मैं आपको बता दूं कि जब हम शिव पुराण का अध्ययन करते हैं तो उसमें ये बताया गया है, सभी स्त्रियाँ जो अपने कान में सोने का बाला पहनती हैं, उनके पति का जो भाग्य है वो चमकने लगता है और वो वृद्धि करता है। तो ये बात का ध्यान आपको भी रखना चाहिए। जब घर में पूजा पाठ हो तो जो आपके पास आपके आभूषण हैं वो आप पहन सकते हैं। यदि सोने चांदी के ना हो तो उस स्थिति में आप आर्टिफिशियल या फिर कोई ऐसे ही आभूषण पहने, पर यदि आपके पास सोना हो, चांदी हो तो सबसे पहले आप अपने पास रखे हुए सोने चांदी का आभूषण पहने। ऐसा आर्टिफिशियल आभूषण वगैरह नहीं पहनना चाहिए। आजकल सब मैचिंग के कारण ये सब पहन लेते हैं। कोशिश करिए कि आप सोना चांदी ही पहने और इस प्रकार का आभूषण पहने। जब भी दोस्तों व्रत पूजा पाठ कर लें, उसके बाद बहुत सारी स्त्रियाँ होती हैं कि वो सबसे पहले सोचती हैं हम खाना खा लें, हमारा व्रत पूजा पाठ पूरा हो गया है, अब हम सबसे पहले खाना खाएँ। नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। जब हम भगवान का पूरा पूजा पाठ कर लिए, संकल्प लिया हुआ सभी चीज़ कर लिया है, तो उसके बाद सबसे पहले पति का आशीर्वाद लेना चाहिए, अपने घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना चाहिए। कोई भी पूजा तभी आपको पूर्ण रूप से फल देती है जब आपके घर के बड़े बुजुर्ग आपको आशीर्वाद दे देते हैं, पति आपको आशीर्वाद दे देते हैं, क्योंकि ये एक दूसरे से हम पॉजिटिव एनर्जी ग्रहण करते हैं। तो आपको आज के दिन जो पूरी पूजा पाठ करी है उसका पूरा फल प्राप्त हो, इसलिए मैंने आपको ऐसी छोटी-छोटी गलतियां बताई हैं जो आप ना करें। जो लोग गुरुवार का व्रत करते हैं, जैसे गुरुवार के व्रत के अपने अलग नियम होते हैं, तो आप क्या करें, कथा, कथा पढ़ लें, प्रसाद रख लें, पर इस दिन पे आप प्रसाद ग्रहण ना करें, बल्कि आप वो क्या करें, आज जो गुरुवार के दिन का जो प्रसाद था उसको या तो गौ माता को खिला दें या किसी छोटी कन्या को खिला दें, क्योंकि आज आप साथ में हरतालिका तीज का व्रत रखा है तो जो गुरुवार का प्रसाद है आज आप वो ग्रहण ना करें, बल्कि आप भगवान से क्षमा प्रार्थना कर लें, बोले हमने आपकी पूजा करी है पर आज हमारा हरतालिका तीज का भी व्रत है तो भगवान हमारी पूजा को ग्रहण करिए। जैसे अगर किसी का हरतालिका तीज के अगले दिन वैभव लक्ष्मी का शुक्रवार का व्रत है तो वो क्या करें। आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे अब अगले दिन मैं हरतालिका तीज के व्रत का पारणा कैसे करूंगी। तो जो वैभव लक्ष्मी का व्रत रखते हैं उसमें एक समय खाना खाते हैं। हरतालिका तीज के व्रत का पारणा करने के लिए आप ये कर सकते हैं कि सुबह के समय आप वैभव लक्ष्मी में एक ही समय सुबह के समय खाना खा लें और शाम में पूजा करें और उसके बाद आप फलहार कर लें, क्योंकि वैभव लक्ष्मी के व्रत में ये बताया जाता है कि केवल एक ही समय, चाहे सुबह या शाम, एक समय भोजन करके आप व्रत रख सकते हैं। तो जो लोग शुक्रवार का व्रत रख रहे हैं वो इस नियम का पालन करें। अपनी पूजा बहुत ही श्रद्धा भक्ति भाव के साथ करिए। बाकी यदि और कोई नियम आपको जानने हैं तो neeta vikram चैनल पे आके आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आपको लगातार हरतालिका तीज की पूजा विधि से संबंधित सभी वीडियो मैं दे रही हूँ, तो आप neeta vikram चैनल से जुड़े रहिए। वीडियो यदि पसंद आता है तो इसे लाइक करिए, परिवार मित्रों में अधिक से अधिक शेयर करिए। नया वीडियो लेके आपसे जल्दी जुड़ूंगी। यदि आप अपने किसी जन्म कुंडली से लेके कोई सवाल करना चाहते हैं, यदि आप कुछ परेशान चल रहे हैं तो neeta vikram चैनल के नीचे दिए हुए फर्स्ट कमेंट सेक्शन में आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कराइए जिससे कि आपको ज्योतिषीय सलाह मिल पाए, आपकी कुंडली से जुड़े हुए सवालों के जवाब मिल पाए। वीडियो यदि अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना और परिवार मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करना। जय माता रानी दोस्तों।